Hello friends, welcome to Nik MechTech. हमने अपनी लास्ट वीडियो में पाइथन की यूनिट सेकंड के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया था। तो आज की वीडियो में हम लोग पाइथन के unit 2 को कंप्लीट करेंगे। और अगर आपने और वीडियोस नहीं देखी और आप देखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पाइथन की कंप्लीट प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप वहाँ जाकर देख सकते हो। तो दोस्तों देखते हैं, सबसे पहले जो हमारे पास क्वेश्चन है वो ये है, what do you mean by expression evaluation, कि भाई एक्सप्रेशन एवोल्यूशन से आप लोग क्या समझते हो। तो in Python action are perform in two form. Python के अंदर दोस्तों दो तरीके से एक्शन परफॉर्म होते हैं, एक तो एक्सप्रेशन एवोल्यूशन की फॉर्म में, दूसरा स्टेटमेंट एग्जीक्यूशन की फॉर्म में। ठीक है, तो टू फॉर्म में क्या होता है, पाइथन के एक्शंस होते हैं, आपको पता है। फर्स्ट अगर मैं बात करूं तो की difference between these two form, इन दोनों के बीच का दोस्तों जो की डिफरेंस है, expression evaluation return a value. जो एक्सप्रेशन एवोल्यूशन है ये दोस्तों एक वैल्यू रिटर्न कर देता है, whereas statement execution does not return any value. और ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूशन है ये कोई वैल्यू रिटर्न नहीं करता। इतना इन दोनों के बीच में डिफरेंस ये है दोस्तों। Python program contain one or more statement. Python program के अंदर एक और एक से ज़्यादा स्टेटमेंट हो सकते हैं। A statement contain zero or more expressions, और एक स्टेटमेंट के अंदर जीरो और मोर एक्सप्रेशंस हो सकते हैं। Python execute a statement. Python किस तरीके से स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करता है दोस्तों, तो कैसे करता है, इवेल्युएटिंग इट्स एक्सप्रेशंस। सबसे पहले उसकी एक्सप्रेशन को इवेल्युएट करेगा, है ना, to value one by one. और अगर मैं बात करूं Python evaluates an expression, Python किस तरीके से एक्सप्रेशन को इवेल्युएट करता है, वहाँ तो एग्जीक्यूट किया था स्टेटमेंट को, यहाँ पर क्या कर रहा है, एक्सप्रेशन को इवेल्युएट कर रहा है। किस तरीके से, by evaluate the sub expression and substituting their values. यानी कि इसको अगर आप एग्जांपल से समझना चाहोगे तो मान लो मैंने एक प्रोग्राम लिखा जिसमें मैंने एक स्ट्रिंग बनाई और स्ट्रिंग के अंदर लिख दिया हेलो पाइथन। अगर मैं प्रोग्राम को रन करूँगा दोस्तों तो हमारे पास हेलो पाइथन लिख कर आ जाएगा स्ट्रिंग के फॉर्म में ही, यानी कि इन कॉमा के फॉर्म में, ठीक है। और फिर दोबारा से अगर मैं प्रिंट प्रोग्राम करता हूँ, देखो यहाँ डायरेक्ट मैंने प्रोग्राम किया तो हमको ये लिख कर आ गया है ना इन्वर्टेड कॉमा में। जब मैं प्रिंट प्रोग्राम करूँगा तो दोस्तों केवल हेलो पाइथन लिख कर आएगा, ये कॉमा यहाँ से हट जाएंगे, यानी स्ट्रिंग की फॉर्म में नहीं आएगा। तो यहाँ पर दिया क्या गया है दोस्तों, देखो an expression is not always a mathematic expression in Python. जो एक्सप्रेशन की बात हो रही है दोस्तों, ये ज़रूरी नहीं है कि हर बार मैथमेटिकल एक्सप्रेशन ही हो, यानी कि 1 2 3 वही प्लस माइनस इस फॉर्म में हो। A value by itself a simple expression, एक वैल्यू अपने आप में पूरा एक्सप्रेशन हो सकती है, and so is a variable, और वेरिएबल भी हो सकता है। तो यहाँ पर देखो एग्जाम्पल में हो क्या रहा था, we assigned a value hello Python, हमने एक वैल्यू असाइन की जिसमें हमने लिख दिया हेलो पाइथन यहाँ पर दोस्तों, ठीक है, to the variable program, variable program के अंदर। तो now when we type only program, जब हम ओनली प्रोग्राम लिखते हैं पाइथन के अंदर, we get the output hello Python, तो हमें हेलो पाइथन मिल जाता है, यानी कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर।
This is the term we type when we assign to value variable, ठीक है। When we use print statement, जब हम प्रिंट स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं प्रिंट प्रोग्राम का, it give the value of variable, ये वेरिएबल के अंदर जो वैल्यू दे रखी है हेलो पाइथन, ठीक है, वो हमें मिल जाता है। जब हमने प्रोग्राम लिखा तो दोस्तों हमारे पास पूरा वेरिएबल आ गया, और जब हमने प्रिंट प्रोग्राम लिखा तो हमारे पास ओनली प्रोग्राम जो वेरिएबल के अंदर जो हमें वैल्यू दे रखी है वो वैल्यू हमारी प्रिंट होकर आ जाएगी। The value after removing quotes, जब क्वार्ट्स को रिमूव करने के बाद जो वैल्यू आएगी क्वार्ट्स को रिमूव करने के बाद आएगी। तो ये होता है दोस्तों आपका एक्सप्रेशन एवेल्यूशन। अब हम बात करते हैं दोस्तों, हमारे पास है फ्लोट रिप्रेजेंटेशन इन पाइथन, कि पाइथन के अंदर फ्लोट किस तरीके से हम लोग रिप्रेजेंटेशन करते हैं, है ना। तो दोस्तों मैंने आपको जब फर्स्ट यूनिट पढ़ाई थी वहाँ मैंने बताया था कि फ्लोट किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। तो फिर भी मैं आपको एक बार और बता देता हूँ कि फ्लोट क्या होते हैं, डेसिमल के फॉर्म में हो सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ पॉइंट है वो आप रिमेंबर कर सकते हो, जैसे floating point representation vary from machine to machine. फिर the float type is Python represent the floating point number. Float is use to represent real number. Float क्यों यूज़ करते हैं, रिप्रेजेंट रियल नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं। In return with a decimal point, dividing the integer और फ्रैक्शन पार्ट्स। किस तरीके से रिटर्न कर सकते हैं हम लोग, इस तरीके से, जैसे डेसिमल के फॉर्म में हो गए या फिर डिवाइड के फॉर्म में हो गए, ठीक है। और ये आपको कुछ फ्लोटिंग पॉइंट दे रखे हैं, इस तरीके से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। आपको इतना ही याद रखना है फ्लोट रिप्रेजेंटेशन के अंदर। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं, हमारे पास यहाँ पर लिखा है, देखो ये 2019 और 2020 में क्वेश्चन पूछा गया है। क्या पूछा गया है देखो, explain expression evaluation, expression evaluation क्या होता है and float representation with example, ठीक है। आप लोग अभी मैंने आपको बता दिया कि एक्सप्रेशन एवोल्यूशन किस तरीके से करते हैं हम लोग, फ्लोट रिप्रेजेंटेशन किस तरीके से करते हैं। और यहाँ पूछा गया है write a Python program for how to check if number is Fibonacci number, है ना। तो किस तरीके से हम लोग चेक करेंगे, तो देखो एक्सप्रेशन एवोल्यूशन मैंने आपको समझाया है, वो लिख देना। फ्लोट रिप्रेजेंटेशन मैंने अभी आपको बता ही दिया, पॉइंट और डेसिमल के फॉर्म में होते हैं, उनकी कुछ बातें आप लोग लिख सकते हो, और यहाँ पर एग्जाम्पल दे देना। प्रोग्राम की बात रही तो दोस्तों देखो ये प्रोग्राम लिखा हुआ है, इस प्रोग्राम को आप एक बार देख सकते हो। तो आपको ये लिखना ही पड़ेगा क्योंकि ये एक प्रोग्राम है, ठीक है। इसको आप लोग करके देखोगे तो आउटपुट आपको यही मिलेगा, जब आप पाइथन के अंदर करोगे तो ये आउटपुट मिलेगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, तो आप लोगों को ये प्रोग्राम याद करना है, ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए अब हम बात करते हैं डिफाइन लूप्स, लूप के बारे में बताओ। Also discuss the purpose and working of loop, कि भाई आ, क्या पर्पस होता है लूप का और क्या, आ, क्या वर्किंग होती है। तो लूप में बेसिकली पता है दोस्तों क्या करते हैं कि मान लो हमने कोई भी प्रोग्राम लिखा और हम बार बार वो एक ही प्रोग्राम बार बार रिपीट होता जाएगा, रिपीट होता जाएगा, रिपीट हो जाएगा। अगर सही प्रोग्राम लिखा है तो ट्रू आ रही वैल्यू बार बार रिपीट होता जाएगा दोस्तों, जब तक हमें एक फॉल्स प्रोग्राम नहीं मिल जाएगा तब तक रिपीट होता जाएगा। और जैसे ही हमें फॉल्स प्रोग्राम मिलेगा फिर वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये होते हैं लूप्स, यानी कि एक जगह फंस के रह जाते हैं हम लोग लूप में। यहाँ से हम लोग फॉल्स वैल्यू पता कर लेते हैं इस तरीके से, यही इसका पर्पज़ भी होता है। अब आइए देखो वन बाई वन देखते हैं हम लोग।
यहाँ लिखा है a loop is a programming structure. Loop क्या होता है? एक प्रोग्रामिंग स्ट्रक्चर होता है that repeats a sequence of instructions, यानी कि एक सीक्वेंस में रिपीट होता रहता है दोस्तों, until a specific condition is met, जब तक हमारी स्पेसिफिक कंडीशन मिल ना जाए, मिल ना जाए, ठीक है, मैट ना हो जाए तब तक, यानी कि हमें फॉल्स वैल्यू ना मिल जाए तब तक। A loop statement allow us to execute a program और group of statement multiple times. यहाँ बोला गया है जो लूप स्टेटमेंट होता है वो हमको अलाउ करता है टू एग्जीक्यूट अ स्टेटमेंट और group of statement multiple times, बहुत बार। Python programming language provides following type of loop to handle looping requirement. तीन टाइप के दोस्तों लूप होते हैं जो Python Programming प्रोवाइड करता है, एक तो फॉर लूप, वाइल लूप और नेस्टेड लूप। तो दोस्तों फॉर और वाइल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए ये लूप। अब हम बात करते हैं इसका पर्पस क्या है। देखो अगर पर्पस की बात करें तो यहाँ पर लिखा है दोस्तों the purpose of loop is repeat the same. Purpose क्या होता है कि भाई सेम और similar code number of time, एक ही जैसा कोड और सेम कोड और सिमिलर कोड दोस्तों नंबर ऑफ टाइम रिपीट होता है, बहुत बार रिपीट करता है पाइथन, ठीक है, ये इसका पर्पस होता है। This number of time could be specified to a certain numbers और the number of time could be dictated by a certain condition being met, जब तक हमारी कंडीशन हमें मिल ना जाए, तो ये इसका पर्पस हो गया। अगर मैं वर्किंग की बात करूं तो देखो दोस्तों इसमें होता क्या है, मान लो हमारे पास एक टेस्ट कंडीशन है, तो टेस्ट कंडीशन के बाद अगर बार बार अगर ट्रू आ रही है, आपकी वैल्यू क्या आ रही है, ट्रू आ रही है, तो बार बार कोड रिपीट होता जाएगा, है ना, फिर एग्जीक्यूट लूप में, लूप में एग्जीक्यूट होगा और फिर इस तरीके से चलता रहेगा। लेकिन जैसे ही हमें फॉल्स वैल्यू कोई मिलेगी तो लूप क्या हो जाएगा, आउट लूप से बाहर निकल जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपका वर्किंग चलती है। यहाँ पर लिखा भी है इन द फ्लो चार्ट, अगर मैं फ्लो चार्ट की बात करूँ, if the test condition is true, अगर हमारी टेस्ट कंडीशन ट्रू आ जाती है दोस्तों, देन लूप इज एग्जीक्यूटेड, तो हमारा लूप क्या है, एग्जीक्यूट होने लगेगा। And if the false then execution break out the loop, अगर कंडीशन फॉल्स आती है तो लूप क्या हो जाएगा हमारा, बाहर आ जाएगा, ब्रेक आउट हो जाएगा, ठीक है। After the loop is successfully executed, अगर एक बार लूप सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया दोस्तों, एग्जीक्यूशन अगेन स्टार्ट, दोबारा से एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा कहाँ से, टॉप से, from the top entry, top entry and check the test condition, दोबारा से टेस्ट कंडीशन को चेक करेगा। And this keep repeating until the condition is false, और ये दोस्तों रिपीट होता जाएगा इसी तरीके से जब तक हमारी कंडीशन फॉल्स ना मिल जाए हमको। तो यही होते हैं दोस्तों लूप, और इसकी ये वर्किंग भी है और यही इसका पर्पज़ है, मैंने आपको बता ही दिया। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं discuss the while loop in brief, कि भाई वाइल लूप क्या होता है इसके बारे में बताइए। तो देखो सेम टू सेम यही है, वाइल लूप को भी हम लोग यूज़ करते हैं कि भाई जब तक हमारा वही repeatedly execute a certain statement, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा गया दोस्तों while loop statement in Python are use to repeatedly execute a certain statement as long as the condition provided in the while loop statement, ठीक है, इज ट्रू।
अब अगर और बात करूँ दोस्तों यहाँ पर, तो यहाँ पर लिखा गया है, देखो ये फ्लो चार्ट है, वही टेक्स्ट एक्सप्रेशन लेंगे हम लोग। यहाँ पर अगर ट्रू आता है तो बॉडी ऑफ वाइल लूप फिर एग्जीक्यूट होने लगेगा, ठीक है। अगर फॉल्स मिल जाता है और क्या हो जाएगा, exit while loop, while loop से बाहर निकल जाएगा हमारा कोड। तो यहाँ वर्किंग दोस्तों सेम दे रखी है। The work, the program first evaluate the while loop condition, सबसे पहले इवेल्युएट करेगा वाइल लूप कंडीशन को। फिर इफ़ इट्स ट्रू, अगर ये ट्रू है दोस्तों, the program enter the loop, program enter हो जाएगा लूप के अंदर and execute the body of the while loop. While loop की बॉडी को क्या करेगा, एग्जीक्यूट कर देगा दोस्तों। It continue to execute the body of while loop as long as the condition is true. और ये जब तक कंडीशन आपकी ट्रू आ रही है जब तक कंटिन्यू चलता ही रहेगा वाइल लूप के अंदर, जब तक आपकी कंडीशन ट्रू आ रही है दोस्तों जब तक चलता ही रहेगा। व्हेन इट फॉल्स, और जैसे ही फॉल्स कंडीशन आएगी the program come out from the loop, और प्रोग्राम क्या होगा, लूप से बाहर आ जाएगा and stop repeated by the body of the while loop. While loop के अंदर जो रिपीट हो रहा था दोस्तों वहाँ से स्टॉप कर देगा, ठीक है। तो यही इसकी वर्किंग होती है आपकी वाइल लूप की। और अब हम बात करते हैं नेक्स्ट, देखो एग्जांपल की बात करें तो आप लोग ये लिख सकते हो, ये काउंट जीरो दे रखा है मान लो हमारे पास और लेस देन नाइन, देखो नाइन तक की सारी वैल्यू प्रिंट कर देगा, zero one two three four five six seven eight nine one two three and zero से स्टार्ट होती है इसकी काउंटिंग। नाइन वैल्यू रिपीट कर देगा और नाइन से छोटी आपकी क्या है एट तक, तो सारी वैल्यू दोस्तों यहाँ पर रिपीट कर देगा ये। तो इस तरीके से आप लोग एग्जाम्पल भी लिख सकते हो, ठीक है। अब हम बात करते हैं explain for loop with the help of example. अब हमें फॉर लूप बताइए एग्जाम्पल की मदद से। तो यहाँ पर for loop in Python is use to execute a block statement. Python के अंदर जो फॉर लूप होती है वो क्यों यूज़ करते हैं हम लोग, ये ब्लॉक स्टेटमेंट का एग्जीक्यूट करती है। जबकि मैंने यहाँ पर बताया था दोस्तों ये वाइल लूप क्या करती है, repeatedly execute a certain statement, एक ही स्टेटमेंट को बार बार एग्जीक्यूट करती है जब तक हमारी कंडीशन ट्रू है तब तक। और फॉर लूप में क्या बता दिया कि फॉर लूप क्या करती है, execute a block of statement और कोड सेवरल टाइम, बहुत बार, until the condition become false, जब तक कंडीशन हमारी फॉल्स ना हो जाए तब तक। For we use for loop when we know the number of time to iterate. For, for loop हम लोग कब यूज़ करते हैं, जब हमको पता होता है कि कितने बार हम लोग को इटरेट करना है, ठीक है। अब यहाँ फ्लो चार्ट देखो आपको सेम दे रखा है, यहीं वही entrance, entering loop for each item sequence, entering यहाँ पर होगा, ठीक है। यस है तो यहाँ पर दोस्तों ये क्या लिखा है, जब यहाँ पर उल्टा होता है देखो फॉल्स जब तक ना मिल जाए, तो यहाँ पर फॉल्स हो गया तो बॉडी ऑफ द लूप ये चल रहा है, फिर यस हो गया तो एग्जिट, ठीक है। तो वही चीज़ है, ये आपका ब्लॉक डायग्राम दे रखा है, आप लोग बना सकते हो। अब हम बात करते हैं अब हम एक काम करते हैं, इन दोनों को डिफरेंस को और देखते हैं, उसके बाद आगे बात करेंगे। देखो यहाँ डिफरेंस दे रखा है कि differentiate between for and while loop के दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है। तो अगर मैं फॉर लूप के फॉर्मेट की बात करूँ तो यहाँ पर इनिशियलाइजेशन हो रहा है, कंडीशन चेकिंग हो रही है और इटरेशन स्टेटमेंट आर रिटन। यहाँ पर इटरेशन स्टेटमेंट रिटन हम लोग को लिखना पड़ता है at the top of the loop. तो यहाँ पर लिखा है only initialization and condition checking is done as the top of the loop. यहाँ अगर मैं यूज़ की बात करूँ, फॉर लूप कहाँ यूज़ करते हैं हम लोग? The for loop is used only when we already knew the number of iteration. For loop का यूज़ हम लोग कब करते हैं? जब हमें नंबर ऑफ इटरेशन पता होते हैं। जबकि वाइल लूप का हम लोग कब यूज़ करते हैं? जब हमें नंबर ऑफ इटरेशन हमें नहीं पता होता है, इसीलिए। ठीक है, अगर मैं कंडीशन की बात करूँ तो if the condition is not given for loop, अगर कंडीशन हमको दे नहीं रखी है फॉर लूप के अंदर, then loop iterate infinite time, तो लूप हमारी इनफाइनाइट टाइम को मतलब बहुत बार इटरेट होती रहेगी। जबकि if the condition is not given in while loop, अगर वाइल लूप में कंडीशन नहीं दे रखी है, इट प्रोवाइड कंप्ली कंप्लीशन एरर, तो ये यहाँ पर एरर आपको शो हो जाएगा। इनिशियलाइजेशन की बात करूँ तो for loop initialization once done is never repeated. यहाँ पर फॉर लूप में एक बार अगर इंस्टॉलेशन आपका हो गया दोबारा से रिपीट नहीं होता। जबकि in while loop for if initialization done during condition checking, condition checking के दौरान अगर इंस्टॉलेशन हो रहा है दोस्तों, है ना, then initialization done each time the loop iterate, और हर बार लूप के बेसिस पे मतलब इंस्टॉलेशन होगा ही होगा। जितनी बार लूप होगी दोस्तों उतनी बार इंस्टॉलेशन होगा, जबकि यहाँ पर दोबारा रिपीट नहीं होता फॉर लूप के अंदर। तो ये डिफरेंस होता है फॉर और वाइल लूप, और आप अब अच्छी तरीके से समझ गए होंगे फॉर और वाइल लूप क्या होते हैं। अब हम बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर इंपॉर्टेंट है आपके लिए, what is break statement Python. Python के अंदर ब्रेक स्टेटमेंट क्या होते हैं और कंटिन्यू स्टेटमेंट क्या होते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में आया ही आया है। देखो ब्रेक लूप की बात करूँ तो वही द ब्रेक कीवर्ड, थोड़ा बहुत पता होना चाहिए बस आपके पास आपको। The break keyword terminate the loop and transfer the control. तो ब्रेक कीवर्ड करता क्या है, लूप को टर्मिनेट कर देता है और ट्रांसफ़र करता है the control to the end of the loop. While loop for loop can also premature terminate using the break statement. Break statement की मदद से दोस्तों हम लोग वाइल लूप और जो तो आपकी फॉर लूप है इन दोनों को भी दोस्तों टर्मिनेट कर सकते हैं। The break statement exit from the loop and transfer the execution for the from the loop. ठीक है, एग्जिट करता है और ट्रांसफ़र करता है एग्जीक्यूशन को।
To the statement that is immediately following the loop. तो ये आपको पता चल गया होगा ब्रेक स्टेटमेंट क्या कर रहा है, ये आप लोग लिख सकते हो, एग्जाम्पल यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। अब हम बात करते हैं एक्सप्लेन कंटिन्यू स्टेटमेंट। अब देखो कंटिन्यू स्टेटमेंट में क्या हो रहा है, द कंटिन्यू स्टेटमेंट कॉज एग्जीक्यूशन, ठीक है, to immediately continue at start of the loop. It skip the execution, ये स्किप करता है एग्जीक्यूशन को दोस्तों, of the remaining body part of the loop. The continue keyword terminate ongoing iterations, ये टर्मिनेट किसको करता है दोस्तों, ऑनगोइंग इटरेशन को, and transfer the control to the top of the loop. और ट्रांसफर कहाँ करता है, the control top of the loop, and the loop condition is evaluated again. और अब, अब की जो लूप कंडीशन होती है दोबारा से इवेल्युएट होने लगती है। If the condition is true, अगर कंडीशन ट्रू है then the next iteration take place, तो दूसरी इटरेशन आपकी होने लगेगी, ठीक है। Just as with while loop, जैसे वाइल लूप के साथ होता है, the continue statement can also be use in Python for loops. आपको एग्जाम्पल दे रखा है, ये एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रखा है, आप लोग लिख सकते हो। इसका आउटपुट आपको ये मिलेगा 2468। अब दोस्तों देखिए हमारे पास जो 2019 और 20 में क्वेश्चन आया था, explain the purpose and working of loop, loop की वर्किंग क्या होती है और उसका पर्पस क्या होता है उसको एक्सप्लेन करना है। Discuss break and continue with example, break और कंटिन्यू को हमको बताना है। और write a program to convert, to convert time from 12 hour to 24 hour format, यानी कि 12 आवर के फॉर्मेट को 24 आवर फॉर्मेट में किस तरीके से हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं, इसका प्रोग्राम भी हमको लिखना है। तो देखो सबसे पहले तो पर्पज़ एंड वर्किंग मैंने आपको बता ही दिया लूप के बारे में, क्या पर्पज़ होता है लूप का, ठीक है, और वर्किंग क्या होती है। ब्रेक स्टेटमेंट मैंने अभी आपको बताया, कंटिन्यू स्टेटमेंट मैंने आपको बता ही दिया। अब रह गया हमारा प्रोग्राम। तो प्रोग्राम आपको ये दे रखा है, आप लोगों को लिखना पड़ेगा, क्योंकि सेम प्रोग्राम लिखोगे तभी ही आपका एग्जीक्यूट हो पाएगा सही, ठीक है। तो ये प्रोग्राम मैं आपको दिखा देता हूँ, देखो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो, आप लोग ये लिख सकते हो। तो इसी तरीके से हमारी, अ, यूनिट सेकंड कंप्लीट होती है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, हेल्पफुल लगी है, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।